देखिए दोस्तों, REET शिक्षक भर्ती 2020 के लिए अपन ने जो सीरीज शुरू कर रखी है उसके 36 मॉडल पेपर अपन ऑलरेडी लगा चुके हैं। ये इस सीरीज़ का मॉडल पेपर नंबर 37 है। तो ये जो कंप्लीट 36 मॉडल पेपर है उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, उसको आप ज़रूर लगाना। ये अगर आप एक साथ देखोगे सारे वीडियोस को तो आपके मिक्स हो जाएंगे और ना ही आप देख पाओगे। जैसे जैसे आपको रोजाना जो मॉडल पेपर प्रोवाइड करवाए जाते हैं उस हिसाब से वीडियो को देखिए ताकि एक साथ आपके ऊपर ये बर्डन ना पड़े। तो देखिए आज का सेशन अपन शुरू करते हैं। सारे क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखना। देखिए पहला क्वेश्चन आपको दे रखा है, चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं कि बताना है कि वो पूरा स्थल कौन सा है जहां से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं। तो मेहरगढ़ से प्राप्त हुए हैं। बलूचिस्तान पाकिस्तान में स्थित पुरास्थल मेहरगढ़, उसे पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं, इसलिए मेहरगढ़ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित पशुओं में से किस एक का हड़प्पा संस्कृति में पाई मुहर और टेराकोटा कलाकृति में निरूपण नहीं हुआ है? तो हाथी का नहीं हुआ है। हड़प्पा सभ्यता में जो स्थल है वहाँ से खंबात की खाड़ी के निकट स्थित लोथल से गोदीवाड़ा के साक्ष्य मिले हैं। राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी के किनारे कालीबंगा से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं और गुजरात के धोलावीरा से हड़प्पा लिपि के बड़े आकार में 10 चिन्हों वाला एक शिलालेख भी मिला है। हरियाणा के फतेहाबाद जिले में स्थित बनावली से पक्की ईंट की बनी हुई हल की प्रतिकृति भी मिली है। यज्ञ संबंधी जो विधि विधान है उसका पता किससे चलता है, कौन से वेद से चलता है? तो यजुर्वेद इसका करेक्ट आंसर होगा। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का जो पता है वो यजुर्वेद से चलता है। यजुर्वेद के दो भाग हैं, एक है शुक्ल यजुर्वेद जो कि केवल पद्य भाषा में है और एक है कृष्ण यजुर्वेद जो कि पद्य और गद्य दोनों में है। शुक्ल यजुर्वेद से वाजसनेयी संहिता भी कहा जाता है इसको, और यजुर्वेद का जो अंतिम भाग है वो ईशोपनिषद है, जिसका संबंध याज्ञिक अनुष्ठान से न होकर आत्मिक चिंतन से है। तो यज्ञ संबंधी जो विधि विधान है उसका पता किससे चलता है? यजुर्वेद से चलता है। गौतम बुद्ध का जो महापरिनिर्वाण है वो कौन से राज्य में हुआ था? तो देखिए मल्ल महाजनपद गणराज्य की राजधानी थी कुशीनारा, वहां पर हुआ था, इसलिए ऑप्शन थर्ड इसका करेक्ट आंसर होगा। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में 80 वर्ष की आयु में कुशीनारा में उनको निर्वाण प्राप्त हुआ था और बौद्ध धर्म में इसी घटना को महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था? तो उनका जमाई था जिसका नाम था जमाली। भगवान महावीर का जन्म क्षत्रिय सामंत सिद्धार्थ के यहाँ पर 599 ईसा पूर्व में हुआ था। उनकी पत्नी का नाम यशोदा था, जो कि प्रियदर्शना नाम से एक उनके पुत्री का उत्पन्न हुई थी, पुत्री का जन्म हुआ था। उस पुत्री का विवाह जमाली नाम के क्षत्रिय से हुआ, जो कि बाद में महावीर स्वामी का अनुयायी बन गया था। तो ये इसका जवाई था, जमाली इसका नाम था।
किस प्राचीन नगर के अवशेष कुम्रहार स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा पाटलिपुत्र। बिहार में पटना पाटलिपुत्र के समीप बुलंदी बाग एवं कुम्रहार में की गई खुदाई से मौर्य काल के लकड़ी के विशाल भवनों के अवशेष प्रकाश में आई। इन्हें प्रकाश में लाने का श्रेय स्नूपर महोदय को है। बुलंदी बाग से नगर के परकोटे के अवशेष तथा कुम्रहार से राजप्रसाद के अवशेष प्राप्त हुए हैं। तो पाटलिपुत्र क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन कनिष्क प्रथम के दरबार में नहीं आया था? कौन सा नहीं आया था वो आपको बताना है। देखिए विशाख दत्त नहीं आया था, अश्वघोष, इसके अलावा नागार्जुन और पार्श्व और चरक, ये चारों ही कनिष्क के दरबार से संबंधित है, जबकि पतंजलि कनिष्क के दरबार से संबंधित नहीं थे। पतंजलि ने पाणिनि की अष्टाध्यायी के ऊपर महाभाष्य की रचना की है। महर्षि पतंजलि शुंगकालीन विद्वान थे तथा इन्होंने ऐसे लोगों को शिष्य बनाया था जो कि बिना किसी अध्ययन के संस्कृत बोल लेते थे। ये इनकी एक प्रमुख खास बात थी। निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक के हूणों के ऊपर विजय प्राप्त की थी? तो स्कंदगुप्त के द्वारा विजय प्राप्त की गई थी। हूणों का पहला भारतीय आक्रमण गुप्त सम्राट स्कंदगुप्त के शासनकाल में 455 ईसा पूर्व में हुआ था। हालांकि स्कंदगुप्त के हाथों में बुरी तरीके से प्राप्त हुए थे, लेकिन इसके बावजूद भी बाद में हूणों के द्वारा भारत में एक तरीके से सत्ता स्थापित करने का कार्य शुरू हो चुका था। तो स्कंदगुप्त इसका करेक्ट आंसर होगा। एलिफेंटा के प्राचीन स्मारक हैं, तो एलिफेंटा के प्राचीन स्मारक कौन कौन से हैं? बौद्ध और शैव, इनसे ये संबंधित हैं, इसलिए ऑप्शन फर्स्ट एंड थर्ड क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ। दस कुमार चरितम के रचनाकार कौन थे? तो दंडिन या फिर दंडी के नाम से इनको जाना जाता है। इसके अलावा कालिदास, सूरदास और तुलसीदास आपको जो दे रखे हैं, इसमें सूरदास की प्रमुख रचनाएं हैं सूरसागर, सूर सुरावली, इसके अलावा साहित्य लहरी। तुलसीदास की प्रमुख रचनाओं की बात करें तो रामचरितमानस, विनय पत्रिका और कवितावली, और कालिदास की प्रमुख रचना अभिज्ञान शाकुंतलम, कुमार संभवम, ऋतु संहार, मालविकाग्निमित्रम। कबीर शिष्य थे, तो कबीर किसके शिष्य थे? रामानंद के शिष्य थे। कबीर रामानंद के बारह शिष्यों में से प्रमुख थे। लोक परंपरा के अनुसार उनका जन्म किसी विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से वाराणसी के समीप हुआ था और पालन पोषण एक जुलाहा दंपति नीरू और नीमा ने किया था। मुगल और मेवाड़ के राणा के मध्य चित्तौड़ की संधि किस शासक के शासनकाल में हस्ताक्षरित हुई थी? तो जहांगीर के शासनकाल में हुई थी। 1615 ईस्वी में राणा अमर सिंह और मुगल बादशाह जहांगीर के मध्य चित्तौड़गढ़ की संधि हुई थी। इसमें राणा ने मुगल बादशाह की अधीनता स्वीकार कर ली और बादशाह जहांगीर ने राणा को चित्तौड़ समेत समस्त भूभाग वापस कर दिया, जो कि अकबर के समय से मुगल आधिपत्य में था। आंग्ल नेपाल युद्ध जिसके शासनकाल में हुआ था वो कौन सा था? तो लॉर्ड हेस्टिंग्स के शासनकाल में हुआ था आंग्ल नेपाल युद्ध 1814 से लेकर 1816। लॉर्ड हेस्टिंग्स के गवर्नर जनरल काल में हुआ था 1813 से लेकर 1823 में, जो कि 1816 की संगोली की संधि से समाप्त हुआ था।
अजीमुल्ला खां सलाहकार थे। किसके सलाहकार थे? नाना साहब के सलाहकार थे अजीमुल्ला खां। इन्होंने नाना साहब के सचिव के रूप में कार्य किया था। इन्हें क्रांति दूत के नाम से भी जाना जाता है। वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय किसको दिया जाता है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती को दिया जाता है। आर्य समाज के संस्थापक थे स्वामी दयानंद सरस्वती। शुद्ध वैदिक परंपरा के विश्वास करते थे। उन्होंने वेदों की ओर लौटो, बैक टू द वेदास का नारा दिया था। उत्तर वैदिक काल में आज तक सभी अन्य मतों को उन्होंने पाखंड और झूठे धर्म की संज्ञा दी है। अठारह में उन्होंने झूठे धर्मों का खंडन करने के लिए एक पाखंड खंडनी पताका लहराई। स्वामी दयानंद सरस्वती ने वेदों को भारत के आधार के स्तंभ के रूप में देखते थे। उनका ये विश्वास था कि हिंदू धर्म और वेद, जिसके ऊपर भारत का पुरातन समाज टिका हुआ था, शाश्वत, अपरिवर्तनीय, धर्मातीत और देवीय हैं। इसलिए उन्होंने वेदों की ओर लौटो और वेद ही समस्त ज्ञान के स्रोत हैं, यह नारे किसने दिए थे? स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा दिए गए थे। संविधान का उद्देश्य का यानी कि संविधान की जो प्रस्तावना है उसका संशोधन कितनी बार किया जा चुका है? तो एक बार संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया जा चुका है। बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में। उसमें समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़े गए थे। इसको मिनी संविधान, लघु संविधान के नाम से भी जाना जाता है। हमारे संवैधानिक इतिहास में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास का दिन एक इम्पोर्टेंट दिन है। क्यों है? क्योंकि इस दिन संविधान है वो अंगीकार किया गया था, संविधान अधिनियमित किया गया था, संविधान आत्मसमर्पित किया गया था और 26 जनवरी 1950 को संविधान पूर्णतः लागू कर दिया गया था। निम्नलिखित में से किस स्थिति में बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट जारी की जाती है? तो दोषपूर्ण पुलिस नजरबंदी में बंदी प्रत्यक्षीकरण की रिट जारी की जा सकती है। अवैध रूप से अगर निरुद्ध करने के लिए कोई कार्रवाई होती है किसी व्यक्ति के द्वारा, तो उस व्यक्ति के द्वारा बंदी प्रत्यक्षीकरण की रिट जारी की जा सकती है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान का हृदय, इसकी आत्मा कहा है? तो अनुच्छेद 32 को कहा है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, इसलिए अनुच्छेद 32 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस निदेशक सिद्धांत के ऊपर गांधी जी के नैतिक दर्शन का प्रत्यक्ष प्रभाव है? तो गोवध के ऊपर निषेध के ऊपर गांधी जी के दर्शन का प्रत्यक्ष प्रभाव है। और कौन-कौन से सिद्धांत हैं जिनके ऊपर गांधी जी के दर्शन का प्रभाव है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ग्राम पंचायतों का गठन करना, ग्रामीण उद्योगों को बढ़ावा देना, मद्यपान निषेध, गोवध के ऊपर निषेध और कृषि और पशुपालन का संगठन, ये पांच प्रमुख सिद्धांत थे जो कि गांधी जी के नैतिक दर्शन के आधारित हैं। जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद एक साथ खाली हो तो राष्ट्रपति के ऊपर पद के ऊपर अस्थायी रूप से कौन काम करता है? तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश वो कार्य करता है। ऑप्शन फोर्थ इसका करेक्ट आंसर होगा। नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? तो संसद के द्वारा निर्धारित की जाती हैं। अनुच्छेद 11 के अनुसार संसद नागरिकता प्राप्त करने के अधिकार का विधि के द्वारा विनियमन करती है। उच्चतम न्यायालय में कितने न्यायाधीश हैं? तो उच्चतम न्यायालय में 30 न्यायाधीश हैं।
देश में पंचवर्षीय योजनाओं का अनुमोदन करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा किया जाता है। 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को गठित राष्ट्रीय विकास परिषद योजना आयोग के द्वारा तैयार की गई पंचवर्षीय योजनाओं की अंतिम रूप से अनुमोदित करती है और इसके अनुमोदन के बाद में ही राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होने के ऊपर यह सरकारी योजना बन जाती है और इसका प्रकाशित कर दिया जाता है। निम्नलिखित में से किस राज्य ने सबसे पहले पंचायती राज अपनाया था? तो राजस्थान के द्वारा सबसे पहले पंचायती राज अपनाया गया था। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली की शुरुआत हुई थी। तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा राजस्थान के नागौर जिले में किया गया, जबकि आंध्र प्रदेश में नवंबर उन्नीस सौ उनसठ को इसका प्रारंभ किया गया। इसलिए अगर आपको राजस्थान और आंध्र प्रदेश दोनों एक साथ ऑप्शन में दे रखा हो तो वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, लेकिन अगर आपको अलग-अलग दे रखा हो तो राजस्थान में पहले हुई थी, उसके बाद में कहाँ पर हुई थी? आंध्र प्रदेश में हुई थी। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में इस व्यवस्था को संवैधानिक रूप प्रदान किया था। पृथ्वी तल की आयु लगभग कितनी पुरानी मानी जाती है? तो 4.6 बिलियन वर्ष पुरानी मानी जाती है। संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण कैलिफोर्निया में स्थित मृतक घाटी, जिसको डेथ वैली के नाम से जाना जाता है, ये किसका उदाहरण है? तो ये रिफ्ट घाटी का उदाहरण है। डेथ वैली दक्षिणी कैलिफोर्निया में स्थित एक मृतक घाटी, रिक्त घाटी का उदाहरण है। आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, बताना है कि कौन सा एक सुमेलित नहीं है। तो फिनलैंड हेलसिंकी ये सुमेलित है, बोलिविया लापास सुमेलित है, इथोपिया लुसाका ये सुमेलित नहीं है, लुसाका नहीं होगा यहाँ पर, आदिस अबाबा होगा। इसके अलावा यूक्रेन कीव ये भी आपको सुमेलित दे रखा है। ताजे पानी की विश्व की विशालतम झील कौन सी है? तो लेक मिशिगन है, वो ताजे पानी की विश्व की विशालतम झील है। इसके क्षेत्रफल की बात करें तो सत्तावन हज़ार आठ सौ वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। संयुक्त राज्य अमेरिका में ये स्थित है। वायुमंडलीय वायु में नाइट्रोजन लगभग कितने प्रतिशत होती है? तो अठहत्तर प्रतिशत होती है। और आपको जो ऑप्शन दे रखे हैं इनमें अठहत्तर से लेकर ये 79% के मध्य पाई जाती है। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया ही सीखने को मिला होगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और भी नए क्वेश्चन आंसर के साथ में। And as always thanks for listening, God bless you all.